क्या शिवसेना के बैंक खाते अगर हाथ से निकले तो टूट जाएगी उद्धव ठाकरे की आर्थिक कमर? क्या उद्धव ठाकरे हो जाएंगे पूरी तरह से कंगाल? केंद्र चुनाव आयोग ने फैसला किया है कि EKNATH SHINDE गुट अपने विधायकों और सांसदों की ताकत के आधार पर आधिकारिक शिवसेना पार्टी है, इसलिए शिवसेना का नाम और धनुष बाण का पार्टी चिन्ह शिंदे गुट को दिया गया। इसके बाद EKNATH SHINDE ने तत्काल कार्रवाई करते हुए शिवसेना पार्टी को संभालना शुरू कर दिया है। सबसे पहले EKNATH SHINDE को शिवसेना की एक नई कार्यकारी समिति बनाकर उन्हें मुख्य नेता के रूप में चुना गया। इसके बाद अब चर्चा है कि EKNATH SHINDE अपना अगला कदम शिवसेना की मुंबई शाखा और शिवसेना के बैंक खातों पर कब्जा करेंगे, जो कि पहले से उद्धव ठाकरे के कंट्रोल में है। हालांकि EKNATH SHINDE ने साफ किया है कि उनका ऐसा कोई विचार नहीं है। EKNATH SHINDE ने कहा कि हम उद्धव ठाकरे गुट के धन या अन्य संपत्ति पर दावा नहीं करेंगे, हमारे लिए केवल बाला साहेब के विचार ही महत्वपूर्ण है। EKNATH SHINDE ने कहा कि मैं देने वाला हूं, लेने वाला नहीं। इसलिए मुंबई नगर निगम चुनाव से पहले शिंदे गुट शिवसेना के बैंक खातों और अन्य संपत्तियों को अपने कब्जे में ले लेगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। शिंदे ने कहा कि गिरवी रखी गई शिवसेना पार्टी का नाम और सिंबल हमने छुड़ाया है। EKNATH SHINDE ने भी ये संकेत देने की कोशिश की कि अब हमें दूसरी चीजों की जरूरत नहीं है। EKNATH SHINDE ने यह भी कहा कि हम भविष्य में ठाकरे गुट को अपने कामों के जरिए जवाब देंगे। उद्धव ठाकरे को चुनाव आयोग से झटका मिला। EKNATH SHINDE ने मुंबई में मीडिया से बातचीत के दौरान कई राजनीतिक मुद्दों पर टिप्पणी की। जब उनसे पूछा गया कि क्या आप 2024 में मुख्यमंत्री पद का चेहरा होंगे, इस पर EKNATH SHINDE ने कहा कि जनता तय करेगी कि मुख्यमंत्री पद का चेहरा कौन होगा। शिंदे गुट ने 16 विधायकों की अयोग्यता का मामला फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। ठाकरे गुट ने शिंदे गुट को शिवसेना और धनुषबाण चुनाव चिन्ह देने के आयोग के फैसले को भी चुनौती दी है। Bureau report, metro Mumbai.